नमस्कार दोस्तों इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे की केलाइट क्रीम का उपयोग किन कंडीशन में किया जाता है केलाइट क्रीम को कैसे लगाना चाहिए और केलाइट क्रीम की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे की केलाइट क्रीम को लगाते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडिशन्स में केलाइट क्रीम को लगाना रेकमेंदेड नहीं होता है। केलाइट क्रीम का उप्योग चेहरे पर दाग, धब्बों, निशान वजाईयों को हटाने के लिए किया जाता है। आखों के नीचे काले घेरे होने पर यानि डार्क सरकल्स होने पर भी केलाइट क्रीम का उप्योग किया जाता है। दूप की वजह से भी हो सकते है। मेलाजमा की समस्या सबसे ज्यादा महिलाओं में होती है। लेकिन मेलाजमा की समस्या पुर्षों में भी हो सकती है। केलाइट क्रीम का उप्योग महिलाए, वह पुरुष दोनों ही कर सकते है। अब हम डिसकस करेंगे की केलाइट क्रीम को कैसे लगाना रेकमेंडेड होता है केलाइट क्रीम को दिन में एक बार और रात को सोने से पहले लगाना रेकमेंडेड होता है केलाइट क्रीम को रात को सोने से कम से कम 30 मिनट पहले लगाना चाहिए अगर आपको केलाइट क्रीम को चेहरे पर लगाना है तो आपको केलाइट क्रीम को लगाने से पहले अपने चेहरे को पानी से अच्छी तरह से दो लेना चाहिए और उसके बाद आपको अपने चेहरे को एक साफ कपड़े की मदद से साफ कर लेना चाहिए और चेहरे को अच्छी तरह सुखाने के बाद केलाइट क्रीम की एक पतली लेर चेहरे के प्रभावित एरिया पर लगानी चाहिए। केलाइट क्रीम को एक उंगली की मदद से हलके हाथ से फैला कर लगाना चाहिए। और केलाइट क्रीम को ज्यादा रगड कर नहीं लगाना चाहिए। केलाइट क्रीम को आख, मुह और नाख के किनारों के पास लगाना रेकमेंदेद नहीं होता है। इसलिए केलाइट क्रीम को आख, मुह और नाख के किनारों के पास नहीं लगाना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि केलाइट क्रीम को लगाते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडिशन्स में केलाइट क्रीम को लगाना रेकमेंडेड नहीं होता है जब तक आप केलाइट क्रीम को लगा रहे हैं तब तक आपको दिन के समय में सूरज की धूप में जाने से बचना चाहिए क्योंकि केलाइट क्रीम की वजह से त्वचा धूप के प्रती बहुत ज्यादा संबेदन्शील हो जाती है और जिसकी वजह से संबर्ण होने का रिस्क अधिक हो जाता है अगर आपको किसी कारणवश धूप में जाना भी पड़ता है तो आपको केलाइट क्रीम को केवल रात के समय ही लगाना रेकमेंदेड है इसलिए आपको केलाइट क्रीम को दिन के समय में नहीं लगाना चाहिए लगातार आठ सब्ताह से अधिक केलाइट क्रीम को लगाना रेकमेंदेड नहीं है इसलिए आठ सब्ताह से अधिक केलाइट क्रीम को की सलाह के बिना नहीं लगाना चाहिए त्वचा पर कोई इंफेक्शन होने पर या थ्वचा पर कोई घाव होने पर के लाइट क्रीम को घाव के ऊपर या घाव के आसपास नहीं लगाना चाहिए बार बार या लंबे समय तक आपको के लाइट क्रीम को आखों के नीचे या आ आखों में केटरेक्ट या ग्लूकोमा हो सकता है। आखों में केटरेक्ट या ग्लूकोमा होने पर आखों की देखने की दृष्टी कम हो सकती है। इसलिए लंबे समय तक केलाइट क्रीम को आखों के नीचे या आखों के आसपास लगाने से बचना चाहिए। अगर आपको के इंग्रीडिन्स से इलरजी है, तो आपको केलाइट क्रीम को नहीं लगाना चाहिए और इसके बारे में आपको डॉक्टर को भी पताना चाहिए. अब हम डिसकस करेंगे की केलाइट क्रीम की वजह से क्या साइड एफेक्ट्स हो सकते हैं. केलाइट क्रीम की वजह से त्वचा में जलन, खुजली या रेडनेस हो सकती है. अगर आपको केलाइट क्रीम को लगाने के बाद त्वचा में जलन, खुजली या रेडनेस ज्यादा होती है या लंबे समय तक बनी रहती है, तो आपको तुरंथ ही डॉक्टर से परामर्ष ल के बिना केलाइट क्रीम को नहीं लगाना चाहिए और केलाइट क्रीम को केवर उतने समय तक ही लगाना चाहिए जिनतने समय के लिए आपके डॉक्टर ने केलाइट क्रीम को लगाने की सलाह दी है कुछ लोगों में केलाइट क्रीम को लगाने के बाद त्वचा की एक पतली ल उठने के बाद अपने चेहरे को नॉर्मल पानी से धो लेना चाहिए और उसके बाद आप वैसलीन या कोई अन्य मॉस्टराइजर क्रीम लगा सकते हैं ताकि आपकी त्वचा में सूखापन, खुजली और जलन ज्यादा नहों। अब हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं केलाइट क्रीम को लगा सकती है या नहीं। चाहिए वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका केलाइट क्रीम से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।